हेलो एवरीवन, आज हम पाठ तीन छोटी बातें बड़े काम की पढ़ेंगे। इसमें बस आपको ध्यान से सुनना है और पाठ पढ़ने के बाद मैं आपसे कुछ बातें पूछूंगी तो उनका जवाब सही सही देना है और ये भी पूछूंगी कि आपने इस पाठ से क्या क्या सीखा। आप रीडिंग स्टार्ट करती हूँ। यह करो यह मत करो, मम्मी पापा के मुंह से ये वाक्य आप कई बार सुनते होंगे। यह सुनकर आपको कभी-कभी बुरा भी लगता होगा, किंतु दैनिक जीवन की छोटी-छोटी बातें कई बार बहुत महत्वपूर्ण होती हैं, जिनका पालन करना समाज व राष्ट्र हित के लिए अनिवार्य है। इसलिए ये छोटी-छोटी बातें बहुत काम की होती हैं। तुम अपनी कक्षा में बैठे हो, अध्यापक महोदय के आने पर तुम उठकर खड़े हो जाते हो और हाथ जोड़कर उनका अभिवादन करते हो। इस प्रकार तुम शिष्टाचार का पालन करते हो। तरुण बस में बैठकर यात्रा कर रहा है। एक वृद्ध उसी बस में चढ़ा। बस में बैठने का कोई स्थान खाली न देखकर वृद्ध एक ओर खड़ा हो गया। यह देखकर तरुण ने अपना स्थान उस वृद्ध के लिए छोड़ दिया। निश्चय ही तरुण ने अच्छे नागरिक का कर्तव्य निभाया। इस प्रकार के व्यवहार अथवा आचरण को शिष्टाचार कहा जाता है। राष्ट्र और समाज को आप से ऐसे ही अच्छे आचरण की अपेक्षा है। बिजली का दुरुपयोग करना या बिजली की चोरी करना सही आचरण नहीं है। आपकी थोड़ी सी लापरवाही आपके बिजली के बिल को तो बढ़ाती है ही, साथ ही प्रदेश में बिजली का संकट भी पैदा करती है। क्या आपने कभी सोचा है कि यदि सौ घरों में एक एक बल्ब भी व्यर्थ जलता रहे तो सौ बल्बों की बिजली लापरवाही के कारण बेकार चली जाती है। जब कमरे में कोई न बैठा हो तो पंखे और बत्तियां बंद कर दी जानी चाहिए। सुमन ने हाथ धोए और नल खुला छोड़ दिया। रमेश ने बर्तन साफ करके रसोई का नल खुला छोड़ दिया। पानी बह रहा है, किसी को नल बंद करने की चिंता ही नहीं है। इसे अच्छा आचरण नहीं कहा जा सकता। सबको यह आदत डाल लेनी चाहिए कि जब पानी की ज़रूरत न हो तब नल अच्छी तरह बंद कर दिया जाए।
वह देखो, कुछ बच्चों ने आधी छुट्टी में खाना खाया और छिलके तथा कागज़ कूड़ेदान में न डालकर डेस्क के नीचे डाल दिए। ऐसा करना ठीक नहीं है। कूड़ेदान का प्रयोग करने में अधिक समय नहीं लगता। आवश्यकता न होने पर बत्तियाँ और नल बंद करना, कूड़े को सही स्थान पर डालना आदि ऐसी आदतें हैं जिन पर ध्यान देने से आप अपने साथ साथ समाज का भी भला करते हैं। अच्छे संस्कार बचपन में ही पड़ जाते हैं और बड़े होने पर उनकी आदत बनी रहती है, इसलिए बचपन से ही अच्छी आदतों को अपनाना चाहिए। समय का पालन करना, बस पर चढ़ते समय धक्का मुक्की न करना, अपनों से बड़ों का आदर करना, सभ्य भाषा का प्रयोग करना, स्वच्छता का ध्यान रखना आदि कुछ ऐसी बातें हैं जिन्हें अपना लेने से विद्यार्थी सभ्य नागरिक बन सकते हैं। तो मुझे बताओ, आपने इस पाठ से क्या शिक्षा ली, आपने इस पाठ से क्या सीखा? ये बातें आप अपनी कॉपी में लिखकर मुझे भेजेंगे और आप नीचे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं।